दोस्तों, जैसे कि हम बहुत दिन से वेट कर रहे थे कि क्या crypto इंडिया में बैन होगा या रेगुलेट होगा, तो जैसा कि आज फाइनेंस मिनिस्टर ने बजट में हमें बताया कि crypto करेंसी पर टैक्स लगेगा। जैसे कि हम इकोनॉमिक्स टाइम में देखें, द इकोनॉमिक्स टाइम में, तो इसमें लिखा हुआ है बजट 2022 में 30% टैक्स लगेगा एंड TDS लगेगा crypto एसेट्स पर। तो कैसे कैसे लगेगा ये हम थोड़ा जान लेते हैं। तो 30% अगर जो भी हमने crypto में प्रॉफिट गेन किया है उस पर हमारा सीधा सीधा फ्लैट 30% के स्लैब से टैक्स कट जाएगा। हम पूरे डिटेल में लास्ट में देखेंगे कितना टैक्स हमारा बनता है, अगर हमारा कितना प्रॉफिट होता है। तो पहले हम हेडलाइन देख लेते हैं कि 30% तो सीधा सीधा crypto पे हमारा टैक्स लगने वाला है। एंड साथ में ये भी लगेगा कि अगर हम किसी भी crypto को बाय या सेल करते हैं या ट्रांसफ़र करते हैं कोई भी crypto एसेट्स को, तो 1% ट्रांजैक्शन फ़ी लगने वाली है या उस पर TDS लगेगा सीधा सीधा 1%। दूसरी चीज़ तो ये, और तीसरा उन्होंने बताया कि अगर हम किसी भी व्यक्ति को या पर्सन को gift भी करते हैं crypto, तो भी उस पर टैक्स लगने वाला है, जो कि लगेगा रिसिपिएंट पर, कि जिसके अकाउंट में वो crypto ट्रांसफ़र हो रहा है। ये जो तीन चीज़ें हैं ये मेन है। और साथ में उन्होंने ये भी बताया कि आरबीआई अपना एक डिजिटल crypto लाने वाली है, जिसे हम बोल सकते हैं CBDC, central bank digital currency. और आरबीआई अपना एक डिजिटल करेंसी भी लाने वाली है, जैसे आप देख रहे हैं RBI to launch central bank digital currency, जिसे हम सीबीडीसी बोलेंगे, जो कि ये एफवाई में 2023 में ये लेके आने वाले हैं। तो ये हमारा एज ए डिजिटल करेंसी रहेगी रुपए के फॉर्म में। तो ये तीन चार चीज़ें उन्होंने आज बताई हैं ऑनरेबल फाइनेंस मिनिस्टर ने हमारे। तो आज के बजट में इन्होंने तीन चार चीज़ें बिल्कुल crypto करेंसी के बारे में उन्होंने बताया। तो इससे हमें पता चलता है कि हमारा crypto जो कि इंडिया में बैन नहीं होने वाला, वो रेगुलेट होगा, क्योंकि एक तो ये अपना सीबीडीसी ला रहे हैं, अपनी करेंसी लेके आ रहे हैं, और साथ में इन्होंने टैक्स भी लगा दिया है। तो जहाँ तक ये अगर ओवरऑल देखें तो एक पॉजिटिव सेंटीमेंट्स होना चाहिए, क्योंकि एटलीस्ट अगर किसी को प्रॉफिट हो रहा है तो टैक्स तो लगेगा ही। ऊपर यह है कि तीस परसेंट उन्होंने फ्लैट तीस परसेंट लगा दिया है टैक्स, जो कि बहुत ज़्यादा है। अब देखते हैं आगे कुछ अमेंडमेंट्स आएंगे या जो भी होगा, बट इन्होंने क्लियर कर दिया है कि crypto करेंसी इंडिया में अभी फिलहाल के लिए बैन नहीं होने वाली। तो चलिए एक बार देख लेते हैं कि अगर किसी को टैक्स लगना है तो किस प्रकार से लगेगा। एक थोड़ी सी कैलकुलेशन की है मैंने, उसे हम देख लेते हैं। तो दोस्तों ये मैंने कुछ कैलकुलेट किया है, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ तीस परसेंट स्लैब crypto पर लगने वाला है। तो अगर हम इन्वेस्ट करते हैं दस हज़ार रुपये crypto में और कुछ दिनों बाद या कुछ सालों बाद या जितना भी इन्वेस्टमेंट किया है तो हम उसे सेल भी करेंगे विद प्रॉफिट के साथ। अगर हमें प्रॉफिट आता है, सपोज करो हम पंद्रह हज़ार रुपये में उसे अपने जो crypto हमने बाई किया था उसे सेल कर देते हैं, तो हमारा प्रॉफिट कितना हुआ। अब हमारा प्रॉफिट होगा, ये हमारा प्रॉफिट जो होगा पंद्रह हज़ार में से हम दस हज़ार माइनस कर देंगे, क्योंकि जो हमने इन्वेस्टमेंट किया था दस हज़ार, तो जो टोटल प्रॉफिट हमारा निकल के आएगा वो हमारा पाँच हज़ार रुपये निकल के आएगा। पाँच हज़ार हमारा प्रॉफिट हो जाता है, ठीक है। अब उस पर टैक्स लगेगा, टैक्स ऑन प्रॉफिट। जैसा कि पाँच हज़ार हमारा प्रॉफिट था तो उस पर हमारा तीस परसेंट के हिसाब से टैक्स लगने वाला है। तो तीस परसेंट के हिसाब से देखते हैं, तीस परसेंट ऑन पाँच हज़ार रुपये, तो ये हमारा जो टैक्स लगेगा वो पंद्रह सौ रुपये लगेगा। पाँच हज़ार का तीस परसेंट हमारा पंद्रह सौ रुपये बैठता है, तो ये हमारा टैक्स में चला जाएगा। उसके बाद हमारा नेट प्रॉफिट जो बचता है, ये देखिए नेट प्रॉफिट पाँच हज़ार में से हमने पंद्रह सौ रुपये माइनस कर दिए, तो उसके बाद हमारे जो बचते हैं वो पैंतीस सौ रुपये बचते हैं।
थ्री थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। ये खाली टैक्स अगर हम थर्टी परसेंट उस पर लगाते हैं, फ्लैट लगने वाला है, इसमें कुछ गुंजाइश है नहीं। और एक्स्ट्रा जो है जैसे कि टी TDS भी लगेगा ट्रांजैक्शन एक परसेंट पर, जो भी हम ट्रांजैक्शन करते हैं उस पर एक परसेंट टैक्स लगने वाला है TDS. तो अब इसमें हम टैक्स भी इंक्लूड कर लेते हैं। जैसा कि हमारी जो इन्वेस्टमेंट वैल्यू थी दस हज़ार और सेल वैल्यू थी पंद्रह हज़ार, तो टोटल हमारा ट्रांजैक्शन जो हुई है दस हज़ार की एक हुई है और पंद्रह हज़ार की एक हुई है, जो टोटल हो गया हमारा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का हो गया, ठीक है, टोटल मिला के। या हम उसे अलग अलग भी कैलकुलेट कर सकते हैं। टोटल हम मैंने टोटल पे कैलकुलेट कर लिया तो हमारी टोटल आई है दस हज़ार प्लस पंद्रह हज़ार हमारी पच्चीस हज़ार हो गई। पच्चीस हज़ार पर हमारा एक परसेंट टैक्स लगने वाला है जो कि हम बाय सेल करेंगे। तो पच्चीस हज़ार पे एक परसेंट सीधा सीधा हो गया हमारे ढाई सौ रुपये, टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, ठीक है। ये तो एक एक्स्ट्रा ये हो गया। ऊपर से जो एक्सचेंज अपना टैक्स लगाता है, जो फ़ी लगाता है, वो भी हमारी लगनी है, जो कि अभी भी हमारी लगती है। अगर हम wazirx की बात करें तो जो हमारी लगती है पॉइंट टू परसेंट लगती है, ठीक है। तो पॉइंट टू परसेंट पच्चीस हज़ार का पॉइंट टू परसेंट हमारा बैठता है पचास रुपये। तो कुल मिला के जो हमें ओवरऑल प्रॉफिट जो होने वाला है, हमें जो प्रॉफिट हुआ था तीस परसेंट के बाद पैंतीस सौ रुपये हुआ था। उसके बाद हमारा एक परसेंट TDS भी लगा है जो कि हम माइनस कर लेते हैं ढाई सौ रुपये। उसके बाद हमारा पचास रुपये एक्सचेंज का हो गया, तो टोटल मिला के हमारे तीन सौ रुपये हो गए। तो पैंतीस सौ में से तीन सौ और माइनस कर लेते हैं, तो पैंतीस सौ में से हमने तीन सौ माइनस किए हैं तो ये हमारे खाली बत्तीस सौ रुपये बचते हैं। तो हमारे बत्तीस सौ रुपये सेव हो जाते हैं। तो इस तरीके से मोटा मोटा मैंने इसमें लगाया है, बताया है कि जो स्लैब में लगने वाला है वो इस तरीके से लगने वाला है। हो सकता है इसमें कुछ चेंजेस हों, पर जो मेरे समझ में आया वो मैंने आपको ये बता दिया है। हो सकता है अगर उसमें कुछ चेंज है तो आप उसे मॉडिफाई कर सकते हैं। तो ओवरऑल जो हमारे पाँच हज़ार प्रॉफिट हुआ करता था पहले, वो हमारा कन्वर्ट होके सीधे सीधे ये बत्तीस सौ रुपये पे आ चुका है। तो ये टैक्स लगने के बाद ये होने वाला है। बट इसमें एक पॉजिटिव सेंस, जैसा कि मैंने आपको बताया कि अब crypto इंडिया में रेगुलेट हो रहा है, क्योंकि जब हम टैक्स दे रहे हैं तो ओवरऑल प्रॉफिट पे हमें टैक्स देना ही होता है। अगर हम शेयर मार्केट की बात करें तो उसमें भी हमें टैक्स देना होता है, बट यह है कि यहाँ तीस परसेंट ज़्यादा ही लगाया हुआ है। तो दोस्तों ये मैंने आपको बता दिया कि एक तो तीस परसेंट टैक्स लगने वाला है, प्लस वन परसेंट अलग लगेगा TDS. और अगर अब आप किसी को gift भी करते हैं, अगर आप किसी को gift करते हैं तो भी आपको टैक्स देना होगा। वो कितना टैक्स देना होगा, वो आपको सीधा सीधा तीस परसेंट टैक्स ही देना होगा gift पे भी, क्योंकि gift आपने किसी को दिया है तो gift जिसको मिलने वाला है, जो कि रिसीवर है, वो सीधा सीधा तीस परसेंट टैक्स उस पर देगा।
ये एक्स्ट्रा है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यही था इस वीडियो में crypto पे आज की न्यूज़ के हिसाब से। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी और आपके काम आई हो। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।